नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल इंडियन आर्मी जी के गाइड में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज मैं टेस्ट Part-2 लेकर आया हूं और इस वीडियो में जितने भी क्वेश्चन है सिलेक्टेड क्वेश्चन है, खासकर आने वाले exam railway loco pilot, group D और टेक्नीशियन के लिए। दोस्तों, इस वीडियो में टोटल 40 क्वेश्चन को कवर किया गया है, जो कि सभी के सभी क्वेश्चन रेलवे एक प्रीवियस ईयर एग्जाम में पूछा गया है। तो आप इस वीडियो को अंत तक देखें और ये वीडियो पसंद आ जाए तो लाइक और शेयर जरूर करें। चलिए शुरू किया जाए। तो आज का पहला सवाल है, पके फलों में दुर्गंध का प्रमुख कारण क्या होता है? पके फलों में दुर्गंध का प्रमुख कारण क्या होता है? तो दोस्तों यहाँ पे आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी ऑक्सीजन। ओ टू जो है पके फलों में दुर्गंध का प्रमुख कारण होता है, तो ऑप्शन बी सही आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक यार्ड कितने इंच के बराबर होते हैं या एक यार्ड कितने इंच के बराबर होता है? तो दोस्तों यहाँ पे आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए 36 इंच। एक यार्ड में कितने इंच होते हैं? तो 36 इंच होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्तमान में मूंगफली का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन है? वर्तमान में मूंगफली का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन है? तो यहाँ पे आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी चीन। चीन जो है वर्तमान में विश्व में सबसे अधिक मूंगफली उत्पादन करने वाला देश है, तो चीन सही आंसर होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पेंडुलम घड़ी किस ऋतु में अक्सर तेजी से चलती है? तो दोस्तों पेंडुलम घड़ी जो है अक्सर शीत ऋतु में तेजी से चलती है। शीत ऋतु में जो है पेंडुलम घड़ी अक्सर तेजी से चलती है, तो यहाँ पे आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी शीत ऋतु। और दोस्तों पूछा जाए एग्जाम में कि पेंडुलम घड़ी जो है किस ऋतु में सुस्त हो जाती है या स्लो चलती है, तो गर्मी के ऋतु में। गर्मी ऋतु में जो है पेंडुलम घड़ी सुस्त हो जाती है, जबकि शीत ऋतु में तेज़ी से चलती है। तो ये क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है क्योंकि कई बार एग्जाम में पूछा गया है, तो इस क्वेश्चन पे आप थोड़ा ज़्यादा ध्यान दीजिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिल्वर पर काला किसके कारण उत्पन्न होता है? यानी कि सिल्वर पर जो है काला धब्बा किसके कारण हो जाता है? तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी सिल्वर के, सल्फर के कारण। दोस्तों सिल्वर पर जो काला धब्बा आ जाता है वो किसके कारण उत्पन्न होता है? तो सल्फर के कारण। ऑप्शन डी सही आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में कौन सा एक व्युत्पन्न परिमाण नहीं है? निम्नलिखित में कौन सा एक व्युत्पन्न परिमाण नहीं है? तो यहाँ पे आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए द्रव्यमान। द्रव्यमान जो है व्युत्पन्न, व्युत्पन्न परिमाण नहीं है, बाकी घनत्व, आयतन और ये चाल, ये तीनों जो है ये व्युत्पन्न परिमाण है। लेकिन यहाँ जो क्वेश्चन पूछा गया है निम्नलिखित में कौन सा व्युत्पन्न परिमाण नहीं है, तो ऑप्शन ए सही आंसर है द्रव्यमान। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी तत्व का रासायनिक गुण किस पर निर्भर करता है? किसी तत्व के रासायनिक गुण किस पर निर्भर करता है? तो दोस्तों यहाँ पे आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी परमाणु संख्या पर। किसी तत्व का रासायनिक गुण उनके परमाणु संख्या पर निर्भर करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, असत्य फल उत्पन्न होता है, यानी कि असत्य फल किससे उत्पन्न होता है? तो यहाँ पे आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए पुष्पक्रम। दोस्तों असत्य फल जो है पुष्पक्रम से उत्पन्न होता है, जबकि सत्य फल अंडाशय से उत्पन्न होता है। यदि एग्जाम में पूछा जाए कि सत्य फल किस किस यानी किससे उत्पन्न होता है? तो अंडाशय से। लेकिन यहाँ क्वेश्चन पूछा गया असत्य फल, तो असत्य फल पुष्प पुष्पक्रम से उत्पन्न होता है। तो थोड़ा ध्यान दीजिएगा, ये सारा क्वेश्चन जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट है क्योंकि रेलवे एग्जाम में पूछा गया है। अगला सवाल है, ए बी ग्रुप वाले व्यक्ति रक्त दे सकता है। तो दोस्तों ए बी ग्रुप वाले व्यक्ति जो है ये केवल ए बी ग्रुप को ही रक्त दे सकता है, क्योंकि ए बी ग्रुप जो है यूनिवर्सल रिसिप्टर है और ये सिर्फ यानी कि सिर्फ सभी ग्रुप से ले सकते हैं, लेकिन ये सभी ग्रुप वाले को दे नहीं सकते, ये सिर्फ ए बी ग्रुप वाले को दे सकते हैं। जबकि ओ जो है ओ रक्त समूह ओ ये सभी ग्रुप वाले को दे सकते हैं, ये यूनिवर्सल डोनर है। पूछा जाए एग्जाम में कि यूनिवर्सल डोनर किस रक्त समूह को कहा जाता है, तो रक्त समूह ओ को, और यूनिवर्सल रिसिप्टर ए बी को कहा जाता है। तो ए बी जो है सिर्फ A B, A B group वाले व्यक्ति को ही रक्त दे सकता है। तो यहाँ पे ऑप्शन बी सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, समस्थानिक के गुण किस में पाया जाता है? समस्थानिक के गुण किसमें पाया जाता है? तो यहाँ पे आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए तत्व में। दोस्तों तत्व में समस्थानिक के गुण पाया जाता है। अगला सवाल है, प्रकाश का रंग किससे निश्चित किया जाता है या प्रकाश का रंग किसके द्वारा निश्चित किया जाता है? तो यहाँ पे आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी तरंगदैर्ध्य। दोस्तों तरंगदैर्ध्य के द्वारा प्रकाश के रंग निश्चित किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डिहाइड्रेशन में प्रायः किस किस पदार्थ की कमी हो जाती है या डिहाइड्रेशन में किस पदार्थ की कमी हो जाता है? तो यहाँ पे आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए सोडियम। दोस्तों डिहाइड्रेशन जब होता है हमारे शरीर में सोडियम और जल की कमी हो जाता है, तो यहाँ पे ऑप्शन के अनुसार सोडियम सही आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अल्फा कण में कितना धन आवेश होता है? अल्फा कण में कितना धन आवेश होता है? तो दोस्तों यहाँ पे आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी दो, यानी कि प्लस दो धन आवेश होता है। और एक क्वेश्चन भी बहुत इंपॉर्टेंट है रेलवे एग्जाम के लिए, ड्राइवर एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, एलपी के लिए, क्योंकि एलपी में बहुत बार एक क्वेश्चन रिपीट किया है, तो थोड़ा ध्यान दीजिएगा इस क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ताप बढ़ने पर विलयन, ताप बढ़ने पर विलयन का मोलरता पर क्या प्रभाव पड़ता है? तो दोस्तों जब ताप बढ़ता है तो विलयन के जो मोलरता होता है वो घट जाती है। तो यहाँ पे आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए घटती है, ताप बढ़ने पे विलयन की मोलरता घटती है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डेनियल सेल का विभवांतर कितना होता है? डेनियल सेल का विभवांतर कितना होता है? तो दोस्तों यहाँ पे आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए 1.08 वोल्ट। डेनियल सेल का विभवांतर 1.08 वोल्ट होता है, जबकि शुष्क सेल का बोला जाए तो 1.5 वोल्ट होता है। 1.5 वोल्ट जो है ये शुष्क सेल का होता है। लेकिन यहाँ जो क्वेश्चन पूछा गया डेनियल सेल, तो डेनियल सेल का विभवांतर जो है 1.08 वोल्ट होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी तत्व के आणविक कक्षा में अधिकतम इलेक्ट्रॉन की संख्या कितनी होती है? तो दोस्तों किसी तत्व के आणविक कक्षा में अधिकतम इलेक्ट्रॉन की संख्या दो होती है। तो यहाँ पे ऑप्शन बी सही आंसर है, दो। ध्यान दीजिएगा ये क्वेश्चन पे बहुत इंपॉर्टेंट है।
नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शरीर में सबसे बड़ी कोशिका कौन सी है? शरीर में सबसे बड़ी कोशिका कौन सी है? तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन है तंत्रिका तंत्र। दोस्तों तंत्रिका तंत्र जो है शरीर की सबसे बड़ी कोशिका है। और यदि एग्जाम में पूछा जाए कि सब शरीर का सबसे बड़ा अंग कौन सा है, तो शरीर का सबसे बड़ा अंग होता है त्वचा, जबकि सबसे बड़ी ग्रंथि यकृत या लीवर होता है और सबसे छोटी ग्रंथि पीयूष ग्रंथि होता है। लेकिन यहाँ जो क्वेश्चन पूछा गया है शरीर में सबसे बड़ी कोशिका कौन सी है, तो तंत्रिका तंत्र सही आंसर है ऑप्शन ए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हीरा का क्रांति कोण कितना होता है? हीरा का क्रांति कोण कितना होता है? तो दोस्तों यहाँ पे आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी चौबीस पॉइंट चार। हीरा का क्रांति कोण कोण जो है चौबीस पॉइंट चार होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मशरूम में बहुत यातायात में क्या हो मिलता है, यानी कि मशरूम से अधिकतम मात्रा में क्या चीज़ प्राप्त होता है? तो दोस्तों मशरूम में जैसा कि आप लोग जानते होंगे मशरूम जो है प्रोटीन का यानी कि सर्वोत्तम स्रोत है। तो यहाँ पे ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन ए प्रोटीन। मशरूम से बहुत यातायात यानी कि अधिकतम मात्रा में क्या मिलता है, तो प्रोटीन। प्रोटीन सही आंसर होगा ऑप्शन ए। और नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भू अस्थायी उपग्रह पृथ्वी के चक्कर लगाने में कितना समय लेता है? भू अस्थायी उपग्रह पृथ्वी के चक्कर लगाने में कितना समय लेता है? तो यहाँ पे आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी चौबीस घंटा। दोस्तों भू अस्थायी उपग्रह जो है इसकी ऊंचाई कितनी होती है? एग्जाम में पूछा जाता है कि भू अस्थायी उपग्रह की ऊंचाई कितनी होती है, तो इसका ऊंचाई होता है छत्तीस हज़ार किलोमीटर। और यह यानी कि इसका खोज किसने किया था? तो इसका खोज किया था सी अर्थर क्लार्क नामक वैज्ञानिक ने। और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। लेकिन यहाँ जो क्वेश्चन पूछा गया है भू अस्थायी उपग्रह पृथ्वी के चक्कर लगाने में कितना समय लेता है, तो चौबीस घंटा सही आंसर होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आवेश का सीजीएस मात्रक क्या है? आवेश का सीजीएस मात्रक क्या होता है या क्या है? तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी स्टेट कुलम। दोस्तों स्टेट कुलम जो है आवेश का सीजीएस मात्रक है, जबकि आवेश का एसआई मात्रक कुलम होता है। ध्यान दीजिएगा क्वेश्चन पे, यदि एग्जाम में पूछा जाए कि आवेश का एसआई मात्रक क्या होता है तो कुलम हो जाएगा। लेकिन यहाँ जो क्वेश्चन पूछा गया है आवेश का सीजीएस मात्रक क्या होता है, तो ऑप्शन बी सही आंसर है स्टेट कुलम। और न्यूटन जो है बल का मात्रक है, और डाइन जो है बल का सीजीएस मात्रक है, और अर्ग जो है ऑप्शन डी में दिया गया है अर्ग एक कार्य का एसआई मात्रक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक किलोग्राम राशि का वजन कितना होता है? तो दोस्तों एक किलोग्राम राशि का वजन होता है 9.8 न्यूटन। ऑप्शन डी सही आंसर है 9.8 न्यूटन। और न्यूटन जो है किसका मात्र एसआई मात्रक है? तो न्यूटन बल का एसआई मात्रक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जड़त्व आघूर्ण व कोणीय त्वरण का गुणनफल क्या कहलाता है?
जड़त्व आघूर्ण व कोणीय त्वरण के गुणनफल को क्या कहते हैं? तो दोस्तों जड़त्व आघूर्ण और कोणीय त्वरण के गुणनफल को टॉर्क कहा जाता है। ऑप्शन सी सही आंसर है, टॉर्क। ध्यान दीजिएगा, ये क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वस्तु की मात्रा बदलने पर अपरिवर्तित रहेगी, यानी कि जब वस्तु की मात्रा बदला जाए तो क्या चीज़ अपरिवर्तित रहेगा? तो यहाँ पे आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, घनत्व। दोस्तों जब वस्तु की मात्रा बदला जाता है तो घनत्व अपरिवर्तित रहता है। अगला सवाल है, पानी का घनत्व अधिकतम होता है। तो दोस्तों पानी का घनत्व जो है अधिकतम होता है चार डिग्री सेल्सियस पे। या एग्जाम में पूछा जाए कि पानी का घनत्व जो है अधिकतम कितना डिग्री सेल्सियस पे होता है, तो चार डिग्री सेल्सियस पे। या पानी कितना फ़ारेनहाइट पे जमता है, तो फ़ारेनहाइट में बोला जाए तो बत्तीस डिग्री फ़ारेनहाइट होगा, और सेल्सियस में बोला जाए तो जीरो डिग्री सेल्सियस होगा। और पूछा जाए कि पानी का क्वथनांक कितना होता है, तो आंसर हो जाएगा सौ डिग्री सेल्सियस। दोस्तों पानी जो है कितना डिग्री पे उबलता है, तो सौ डिग्री पे उबलता है। जबकि यहाँ क्वेश्चन पूछा गया है पानी का घनत्व अधिकतम होता है, तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी चार डिग्री। पानी का घन घनत्व अधिकतम कितना डिग्री पे होता है, तो चार डिग्री पे। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जब किसी वस्तु का संवेग दुगना कर दी जाए तो उसका गतिज ऊर्जा कितना गुना हो जाएगा? जब किसी वस्तु का संवेग दुगना कर दी जाए तो उसका गतिज ऊर्जा कितना गुना हो जाएगा? तो दोस्तों यहाँ पे आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी चौगुनी, चौगुनी हो जाएगी। ऑप्शन बी सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लौंग पौधे के किस भाग से प्राप्त किया जाता है? लौंग पौधे के किस भाग से प्राप्त किया जाता है? तो दोस्तों यहाँ पे आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी पुष्पकली से। लौंग जो है पौधे के पुष्पकली से प्राप्त किया जाता है। और यदि एग्जाम में पूछा जाए कि जूट पौधे के किस भाग से प्राप्त किया जाता है, तो जूट जो है पौधे के तना से प्राप्त किया जाता है। और कॉफ़ी और ये क्या बोलते हैं इसे, कॉफ़ी और कपास ये बीज से प्राप्त किया जाता है। यदि एग्जाम में पूछा जाए कि कॉफ़ी और कपास पौधे के किस भाग से प्राप्त किया जाता है, तो बीज से प्राप्त किया जाता है। जबकि लौंग पौधे के किस भाग से प्राप्त किया जाता है, जो यहाँ पे क्वेश्चन पूछा गया है, लौंग पौधे के किस भाग से प्राप्त किया जाता है, तो पुष्पकली सही आंसर होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इकोसिस्टम का प्रतिपादन किसने किया? तो दोस्तों इकोसिस्टम के प्रतिपादन किया था टेंसले। टेंसले नामक वैज्ञानिक ने इकोसिस्टम का प्रतिपादन किया था। और अरस्तु जो है ये जीव विज्ञान के पिता है। यदि एग्जाम में पूछा जाए कि जीव विज्ञान के पिता किसे कहा जाता है, तो अरस्तु को कहा जाता है। लेकिन यहाँ जो क्वेश्चन पूछा गया है इकोसिस्टम का प्रतिपादन किसने किया, तो दोस्तों यहाँ पे टेंसले सही आंसर है, ऑप्शन ए, ऑप्शन ए सही आंसर होगा टेंसले। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सबसे बुद्धिमान कप्पी कौन सा है? सबसे बुद्धिमान कप्पी कौन सा है? तो दोस्तों यहाँ पे आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए चिंपांजी। चिंपांजी जो है सबसे बुद्धिमान कप्पी है। जबकि यहाँ जो ऑप्शन बी में दिया गया है गोरिल्ला, दोस्तों गोरिल्ला जो है सबसे बड़ा कप्पी है। यदि एग्जाम में पूछा जाए कि सबसे बड़ा कप्पी कौन सा है, तो गोरिल्ला है। और गिब्बन जो है सबसे छोटा कप्पी है। और लेकिन यहाँ जो क्वेश्चन पूछा गया सबसे बुद्धिमान कप्पी कौन सा है, तो चिंपांजी। ध्यान दीजिएगा, ये सारे क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है।
नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महिला नसबंदी क्या कहलाता है? महिला नसबंदी क्या कहलाता है? तो दोस्तों यहाँ पे आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी ट्यूबेक्टोमी। ट्यूबेक्टोमी जो है महिला नसबंदी कहलाता है, जबकि पुरुष नसबंदी वैसेक्टोमी कहलाता है। और बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जितने भी क्वेश्चन है सिलेक्टेड है। मैं बार बार बोल रहा हूँ, ये जितने भी क्वेश्चन इस वीडियो में शामिल किया गया है सिलेक्टेड क्वेश्चन को शामिल किया गया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव शरीर में हाइड्रोजन कितना प्रतिशत होता है? तो दोस्तों मानव शरीर में हाइड्रोजन जो है वो दस प्रतिशत होता है और ऑप्शन सी सही आंसर है। ये हाइड्रोजन जो है दस प्रतिशत होता है, ऑक्सीजन पैंसठ प्रतिशत होता है और कार्बन अठारह प्रतिशत होता है। यदि एग्जाम में पूछा जाए कि मानव शरीर में सर्वाधिक मात्रा में कौन सा तत्व होता है तो ऑक्सीजन, और सबसे कम मात्रा में कौन सा तत्व होता है तो लोहा। ध्यान दीजिएगा, सबसे कम मात्रा में लोहा होता है और सबसे अधिक मात्रा में ऑक्सीजन होता है। और हाइड्रोजन जो है यहाँ पे जो क्वेश्चन पूछा गया हाइड्रोजन कितना प्रतिशत होता है तो दस प्रतिशत होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फ्लोरीन का परमाणु संख्या कितना होता है? फ्लोरीन का परमाणु संख्या कितना होता है? तो दोस्तों यहाँ पे आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी नौ। फ्लोरीन का परमाणु संख्या नौ होता है, ऑप्शन बी सही आंसर होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जी का मान न्यूनतम कहाँ पर होता है? तो दोस्तों जी का मान जो है न्यूनतम विषुवत रेखा पर होता है। विषुवत रेखा पर जी का मान न्यूनतम होता है। और ध्रुव पे जी का मान जो यदि एग्जाम में पूछा जाए कि जी का मान ध्रुव पे होता है तो जी जी का मान जो है ध्रुव या पोल पे अधिकतम होता है और केंद्र पे शून्य होता है। लेकिन यहाँ जो क्वेश्चन पूछा गया जी का मान न्यूनतम कहाँ होता है तो ऑप्शन ए सही आंसर है विषुवत रेखा पर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन भी बहुत इंपॉर्टेंट है, थोड़ा ध्यान देंगे इस सारे क्वेश्चन पे, जितने भी क्वेश्चन है सिलेक्टेड क्वेश्चन को शामिल किया गया है तो आप इस, इसे थोड़ा ध्यान से सुनेंगे और एक दो बार लिख लेंगे, अपने नोटबुक में नोट कर लेंगे तो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तांबा का लैटिन नाम क्या है? तांबा का लैटिन नाम क्या है? तो दोस्तों यहाँ पे आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी क्यूप्रम। क्यूप्रम जो है तांबा का लैटिन नाम है, ऑप्शन सी सही आंसर होगा। और ऑप्शन ए में दिया गया है नेट्रियम। तो दोस्तों नेट्रियम जो है ये सोडियम का लैटिन नाम है और कैलियम जो है ये पोटेशियम का लैटिन नाम है। और ऑप्शन डी में जो दिया गया है फेरम। तो दोस्तों फेरम जो है ये लोहा का लैटिन नाम है। और नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में कौन सा कैल्शियम का अयस्क है? निम्नलिखित में कौन सा कैल्शियम का अयस्क है? तो यहाँ पे आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए जिप्सम। दोस्तों जिप्सम जो है कैल्शियम का अयस्क है, ऑप्शन ए सही आंसर होगा जिप्सम। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महिला महिला एशिया कप हॉकी 2017 किसने जीता? महिला एशिया कप हॉकी 2017 किसने जीता? तो दोस्तों यहाँ पे आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए भारत। भारत ने महिला एशिया हॉकी कप 2017 में जीता था, तो ऑप्शन ए सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में किस ऐप का संबंध डाक बीमा क्षेत्र से है? तो दोस्तों यहाँ पे आंसर हो जाएगा option C Darpan app. Darpan app का संबंध है डाक बीमा क्षेत्र से। और आरंभ ऐप मोबाइल यानी आरंभ मोबाइल ऐप का संबंध है सड़क सुरक्षा से। और सचेत ऐप का संबंध है बैंकों में धोखाधड़ी से। और तेज ऐप का संबंध है डिजिटल पेमेंट से। तो जितने भी ऐप है इससे संबंधित मैं एक वीडियो तैयार कर लिया हूँ और इसका नोट्स बना लिया हूँ और वीडियो जल्द ही अपडेट किया जाएगा। तो उस वीडियो को देखने के लिए हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। और बहुत सारे topic by topic video update कर दिया गया है, तो उसे भी आप देख लीजिएगा। और ये दोस्तों इस साइंस का दूसरा पार्ट लेकर आया हूँ। इस टेस्ट जो टेस्ट था ये दूसरा टेस्ट था, तो ये भी आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वनडे क्रिकेट में हैट्रिक लगाने वाला भारत का प्रथम गेंदबाज कौन है? तो दोस्तों वनडे क्रिकेट में हैट्रिक लगाने वाला भारत का प्रथम गेंदबाज है कुलदीप सॉरी चेतन शर्मा। चेतन शर्मा जो है भारत का प्रथम गेंदबाज है जो वनडे में हैट्रिक विकेट लिया था, जबकि कपिल देव जो है दूसरा गेंदबाज है और कुलदीप यादव जो है ये तीसरा गेंदबाज है। तीसरा गेंदबाज के रूप में पूछा जाए तो कुलदीप यादव हो जाएगा, लेकिन प्रथम पूछा जाए तो चेतन शर्मा सही आंसर है, ऑप्शन बी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का प्रथम पोस्ट ऑफिस सेवा केंद्र कहाँ खोला गया? भारत का प्रथम पोस्ट ऑफिस सेवा केंद्र कहाँ खोला गया? तो यहाँ पे आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए विदिशा। दोस्तों विदिशा जो है ये एमपी में, एमपी का यानी कि एमपी में पड़ता है। विदिशा कहाँ है? तो एमपी में है। और विदिशा में ही भारत का प्रथम पोस्ट ऑफिस सेवा केंद्र खोला गया है, जबकि मालवा जो है ये भी एमपी में है। यहाँ पे भारत का प्रथम गौ अभ्यारण्य खोला गया है। और दोस्तों गुरुग्राम हरियाणा में भारत का प्रथम रक्षा विश्वविद्यालय खोला जाएगा। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जितने भी है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व हिंदू सम्मेलन 2017 में कहाँ हुआ या विश्व हिंदू सम्मेलन 2017 में कहाँ किया गया? तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी काठमांडू। दोस्तों काठमांडू जो है नेपाल की राजधानी है और काठमांडू में ही विश्व हिंदू हिंदू सम्मेलन 2017 का आयोजन किया गया था। और दोस्तों आज मैं सुबह हिंदू यानी कि जितने भी सम्मेलन है उससे संबंधित वीडियो मैं अपडेट किया हूँ, तो वो वीडियो भी आप देख लेंगे, वो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और सम्मेलन से संबंधित एग्जाम में बहुत बार क्वेश्चन पूछा गया है, तो आप उसे देख लेंगे। मैं उसका लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा। और ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक करें और इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें। यदि अभी तक आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबा लें, ताकि इस तरह का वीडियो आपको रेगुलर मिलते रहे। और दोस्तों मुझे उम्मीद है कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। आप पार्ट पार्ट थ्री देखना चाहते हैं तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। जितने अधिक लाइक लाइक आएंगे उससे उतने जल्दी जल्दी मैं वीडियो अपडेट करूंगा, तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करें और कमेंट बॉक्स में जाकर कमेंट करना मत भूलें। Thank you. और एक website है मेरा, तो वहाँ पे जाके इन सारे क्वेश्चन का टेस्ट दे सकते हैं। यदि आप, आप यहाँ पे देख लिए हैं तो अभी जस्ट जाकर टेस्ट दे सकते हैं। website का नाम है डब्लू डब्लू यानी कि triple W dot N K S C T dot com, triple W N K S C T dot com. फिर से नोट कर लेंगे थोड़ा, W W W dot N K S C T dot com. तो ये रहा मेरा साइट का नाम। यहाँ पे जाकर आप करंट अफेयर और साइंस के बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पढ़ सकते हैं। Thank you, bye bye.